Welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज है फ्राइडे मॉर्निंग और आज फ्राइडे मॉर्निंग को कैसा चल रहा है Crypto Market, क्या कुछ हाल चल रहे हैं, क्या कुछ हो रहा है बिटकॉइन, इथेरियम, ऑल्ट कॉइन्स में, सारी अपडेट यहाँ पे लेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning. I hope आप सब अच्छे होंगे। और Crypto Market को देखें तो Crypto Market भी अच्छा है। अगर आप पावर देखेंगे मार्केट की, जो 900 बिलियन डॉलर पे चल रहे थे लेवल्स, अब आ चुके हैं 1.02 Trillion डॉलर पे। फिर से ट्रिलियन डॉलर का मार्केट कैप हो चुका है 1 ट्रिलियन डॉलर का, और 3.8% मार्केट ऊपर गया है लास्ट 24 our. और ये सारी चीज़ें हुई हैं। बिटकॉइन अगर आप देखेंगे कल रात भी ट्रेड कर रहा था 19,300-400 पे कर रहा था, लेकिन अभी जो बिटकॉइन के तो अभी जो बिटकॉइन के लेवल चल रहे हैं 20,397। जी हाँ, 19,300-400 से सीधा सीधा बिटकॉइन आ चुका है 20,400 के लेवल पे, और काफ़ी अच्छी तेज़ी आई है बिटकॉइन के प्राइस में। अगर आप देखोगे रात रात के अंदर 5% बिटकॉइन का प्राइस बढ़ गया। 20,357 के लेवल चल रहे हैं, 19,000 का लो है और 20,300। लेकिन, लेकिन बता दूं मैं आपको, ये एक फेक पंप भी हो सकता है, ठीक है। कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर जो वेल्स हैं वो पहले खेल कर रही हैं 13 सितंबर से पहले, और 13 सितंबर से पहले कहीं ना कहीं आप ये मत समझिए कि मार्केट ऊपर जाने वाला है या मार्केट बुल रन स्टार्ट हो गया, ये हो गया, वो हो गया। अभी मार्केट नीचे भी आ सकता है, ठीक है। डिपेंड करता है 13 सितंबर से पहले क्या कुछ लेवल रहते हैं मार्केट के और वीकली क्लोजिंग क्या रहती है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इस पंप को आप ये मत समझिए कि इसके बाद पंप ही आने वाला है, यहाँ से डंप भी आ सकता है, यहाँ से और पंप भी आ सकता है, लेकिन डिपेंड करता है सीपीआई डेटा के ऊपर। 13 सितंबर को उसके बाद मर्ज है, किस तरह से मार्केट के रिएक्शन रहेंगे आने वाले इवेंट्स के टाइम पे, वो देखना बहुत ज़रूरी है। ओवरऑल इस टाइम पे वेल्स खेल कर रही हैं, बिटकॉइन को पंप करा दिया है, ठीक है। पूरा पूरा बिटकॉइन का एक बुर्ज खलीफा आप देख रहे हो इस टाइम पे। कहाँ लेवल चल रहे थे 19,300 400 पे, सीधा एक बुर्ज खलीफा बिटकॉइन का, वो भी 20,300 400 का। तो अगर हम बिटकॉइन की देख लें, बिटकॉइन में तेज़ी है, लेकिन ऑल्ट कॉइन्स में ज़्यादा हमको तेज़ी देखने को नहीं मिल रही है। 1694 पे इथीरियम चल रहा है। इथीरियम के हाई लो देख लें, क्योंकि अब बिल्कुल यहाँ पे काफ़ी कम टाइम रह गया। यहाँ पे अगर आप देखोगे 5 डेज 16 our 17 minute यहाँ पे रह चुके हैं इथीरियम मर्ज को। पूरी यहाँ पे आपको कितना टाइम बाकी है इथीरियम मर्ज के लिए वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप देखेंगे 1700 डॉलर के करीब करीब इथीरियम पहुंच गया। पंद्रह सौ पंद्रह, पंद्रह सौ डॉलर तक इसके लेवल चले गए थे। 200 डॉलर का इंक्रीज इसने दिखा दिया है 2-3 दिन के अंदर ही। तेज़ी तो आ रही है, लेकिन एक सिनेरियो इथीरियम का हम डंप का भी देख सकते हैं। मर्ज के बाद इथीरियम एक डंप हमको देखने को मिल सकता है, सर्ज भी देखने को मिल सकता है, लेकिन डंप भी देखने को मिल सकता है। जहां सब एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं कि मार्केट, आ, नीचे जाएगा थर्टीन सितंबर को, वहाँ मार्केट ऊपर भी जा सकता है। देखो कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे वेल्स वही काम करती हैं जो मार्केट में बातें चल रही होती हैं, जो मार्केट में चीज़ें चल रही होती हैं। जो लगता है कि मार्केट नीचे जाएगा तो वेल्स मार्केट को पंप करा देती हैं और लिक्विडेट करा देती हैं सारी जो ट्रेड्स लोगों ने ले रखी होती हैं। तो इस बार भी मार्केट काफ़ी ज़्यादा लिक्विडेशंस करने वाला है। तो मैं आपको यही कहूँगा, इस बार आप अगर ट्रेड ले रहे हो, फ्यूचर कर रहे हो, ट्रेड ले रहे हो, तो थोड़ा सा रिस्क है इसके अंदर। थोड़े से ये इवेंट बीत जाने दो, मार्केट को थोड़ा स्टेबल होने दो। ये इवेंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मार्केट किसी भी तरफ जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा सभी कॉइन्स की बात कर लें, बी एन बी कॉइन की बात कर लें तो टू एटी एट डॉलर पे आ चुका है। ये टू सेवेंटी सिक्स चल रहा था, टू सिक्सटी सिक्स पे चला गया था, ठीक है, वहाँ से सीधा टू एटी एट डॉलर पे इसके प्राइस आ चुके हैं। एक्स आर पी रिपल कोई ज़्यादा मूवमेंट नहीं है। कार्डानो ज़ीरो पॉइंट फोर्टी नाइन पे चल रहा है, ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी को टच करके आया तो ज़ीरो पॉइंट फोर्टी सेवन पे आया, लेकिन अभी ज़ीरो पॉइंट फोर्टी नाइन पे आ चुका है। इसके अलावा सोलाना की बात कर लें, थर्टी फाइव डॉलर पे ये चल रही है, अपने हाई पे चल रही है इस टाइम पे, और आठ परसेंट सोलाना के प्राइस में पंप देखने को मिल रहा है। पोल्का डॉट चल रही है सेवन पॉइंट सिक्स डॉलर पे, फाइव पॉइंट नाइन परसेंट जो है पोल्का डॉट भी उछल चुकी है। डॉज कॉइन ग्यारह नंबर पे फिक्स है और टेन नंबर पे पोल्का डॉट आ गई है। तो बिल्कुल जो पोल्का डॉट ग्यारह नंबर पे हुआ करती थी वो पोल्का डॉट आपको अब टेन नंबर पे दिखेगी, ठीक है। और डॉज कॉइन आ चुका है ग्यारह नंबर पे। बारह नंबर पे पॉलीगॉन मैटिक है zero point eighty seven, thirteen पे है Shiba Inu zero point four time zero fifty eight, twelve fifty eight के लेवल हैं। लेकिन अगर हम देख लें पॉलीगॉन बीच में से हट जाए तो shiba inu और डॉज कॉइन साथ साथ आ जाएंगे, ठीक है। क्योंकि अगर आप देखेंगे 8.3 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप है डॉज कॉइन का, 7.6 बिलियन डॉलर का है पॉलीगॉन मैटिक का, और 6.9 बिलियन डॉलर का है shiba inu का। तो मार्केट कैप में काफ़ी डिफरेंस है। लेकिन हो सकता है कि डॉज कॉइन और shiba inu या shiba inu डॉज कॉइन से आगे निकल जाए, क्योंकि शिबेरियम आने वाला, तो अब वो टाइम भी आने वाला है कि जब हम जल्दी shiba inu की रैली भी देखने वाले हैं। इसके अलावा shiba inu के लेवल क्या चल रहे हैं, अब बिटकॉइन तो पंप कर रहा है लेकिन ऑल्ट कॉइन्स में इतनी तेज़ी नहीं है। ट्वेल्व फिफ्टी नाइन के लेवल ज़रूर आए हैं shiba inu के, सत्रह लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड लोगों की नज़र में है, वन पॉइंट नाइन परसेंट ग्रीन में है, ट्वेल्व ज़ीरो टू के लो हैं और ट्वेल्व सिक्सटी फोर के हाई हैं shiba inu के। चार्ट पे नज़र मारे, एक छोटा सा बुर्ज खलीफा है, ट्वेल्व की सीरीज़ के लेवल चल रहे हैं। और ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात कर लें तो ट्रेडिंग वॉल्यूम अच्छी हो रही है shiba inu की, जब भी डिप में आता है तो अच्छी वॉल्यूम आती है shiba inu के अंदर, और 22% ग्रीन में है, 6.9 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप। तो मार्केट आज हरा भरा एक ग्रीन मार्केट चल रहा है, लेकिन एक टेम्परेरी ग्रीनरी है, ठीक है। इसके बाद डंप भी देखने को मिल सकता है। शुरुआत करेंगे टेरा लूना क्लासिक से। टेरा लूना क्लासिक की रैंक काफ़ी कम हो चुकी है, 27 पे इसकी रैंक आ चुकी है, टॉप 30 की लिस्ट में ये फिर से आ चुकी है।
ठीक है। और 0.041 मतलब इंडियन रुपीज़ के अगर आप लेवल देखेंगे तो 4 पे आ चुके हैं और 0.00052 के लेवल चल रहे हैं इसके यहाँ पे डॉलर्स में। 59 का ये हाई लगा के आई है लास्ट 24 आवर में। अगर आप देखेंगे यहाँ पे फाइव नाइन का इसने हाई लगा दिया था कल ही। अभी जो है थोड़े से करेक्शन देखने को मिल रहा है इसके प्राइस में, लेकिन अगर आप प्राइस देखेंगे इसका, यहाँ पे प्राइस काफ़ी ज़्यादा इसका बढ़ चुका है पिछले कुछ दिन के। अगर मैं बात कर लूँ, किसी ने अगर सेवन डेज़ पहले भी एंट्री ली होगी ना, अभी थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिल रहा है, लेकिन हंड्रेड परसेंट से ऊपर का प्रॉफिट दे चुकी है पिछले वन वीक के अंदर भी ये। तो वन वीक पहले भी अगर कोई आया होगा ना टेरा लूना क्लासिक में, तो पैसा यहाँ पे उस डबल कर दिया है। चौदह दिन में इसने तीन गुना कर दिया है। वन मंथ टू मंथ के चार्ट देख लें तो पाँच गुना, छः गुना, सात गुना यहाँ तक नंबर पहुँच गए हैं। अभी थोड़े कम ज़रूर दिख रहे हैं क्योंकि करेक्शन देखने को मिल रहा है, उसी हिसाब से यहाँ के नीचे के नंबर भी कम हो गए हैं, लेकिन ओवरऑल काफ़ी अच्छा पंप दे चुकी है, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे चुकी है। बहुत सारे लोगों ने बुक कर भी लिया है, बहुत सारे लोग बुक नहीं कर रहे हैं इसी चक्कर में कि ये वन डॉलर वन रुपी जाएगी। अगर ये वन डॉलर वन रुपी जाने वाली है तो आप थोड़ा सा अमाउंट लगा के जो है छोड़ सकते हो वन डॉलर ही वन रुपी के लिए, लेकिन आप सारा ही छोड़ रहे हो, ठीक है, अपना प्रॉफिट भी बुक नहीं कर रहे हो जो आपको मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं गलती कर रहे हो। मैं अभी भी कहूँगा कि इस एसेट के अंदर काफ़ी ज़्यादा रिस्क है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा रिस्की एसेट है। हाइप ज़रूर चल रही है, प्रपोजल एक यहाँ पे Support ज़रूर किया जा रहा है एक्सचेंजेस की तरफ से, आगे पंप और दिखा सकती है, लेकिन जब कोई कॉइन इतना पंप ले लेता है ना तो उसके बाद करेक्शन भी काफ़ी अच्छे खासे देखने को मिलते हैं। तो अब यहाँ से डाउन भी जा सकती है, ठीक है, एक सिनेरियो ये भी है। लेकिन अगर आप प्रॉफिट बुक करके थोड़ा सा अमाउंट लगा हुआ छोड़ सकते हैं, ठीक है, अगर आप वन रुपी वन डॉलर का वेट करना चाहते हैं, ओवरऑल वेट तो आपको करना पड़ेगा। अभी वन डॉलर का कोई सिनेरियो नहीं है, सीधे सीधे आप समझ लीजिए, बहुत ये तीन ज़ीरो किल करना नॉट ईजी, ठीक है, बहुत बड़ी मार्केट कैप चाहिए इसको तीन ज़ीरो उड़ाने के लिए, ठीक है, ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। वन रुपी का लेवल नहीं बात कर रहा हूँ मैं, डॉलर्स की बात कर रहा हूँ, वन डॉलर बहुत दूर की बात है अभी। तो अगर प्रॉफिट मिल रहा है तो वो चॉइस आपकी है, आपको बुक करना है या नहीं करना है। ओवरऑल वन डॉलर का वेट आपको करना पड़ेगा इस कॉइन के लिए। और अगर हम इसका देख लें ऑल टाइम लो से इसने फिफ्टी फोर थाउजेंड परसेंट, मतलब काफ़ी अच्छा लॉस है। जिसने लो पे प्राइस में इस प्राइस के ऊपर पैसा डाल दिया होगा इस कॉइन के अंदर, थोड़ा सा भी डाल के छोड़ दिया होगा, तो आज काफ़ी अच्छा प्रॉफिट ये दे चुकी है उस लेवल से। नेक्स्ट अपडेट की बात कर लें तो यूके की जो नई प्राइम मिनिस्टर बनी है लिज ट्रस, उन्होंने यहाँ पे एक ट्वीट किया। और अगर आप देखोगे ये ट्वीट पुराना ज़रूर है, अगर आप देखेंगे थर्टीन जनवरी का ट्वीट है 2018 का, लेकिन इसके मायने बहुत बड़े हैं क्योंकि अब वो प्राइम मिनिस्टर बन चुकी हैं। और we should welcome crypto currencies in a way that does not constrain their potential और liberate free enterprise areas by removing regulation that restrict prosperity.
तो cryptocurrency का welcome, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं जो नई प्राइम मिनिस्टर हैं उनसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यूके के अंदर cryptocurrencies को लेके कहीं ना कहीं एक फ्रेंडली बिहेवियर हमको देखने को मिल सकता है। ये बहुत ज़्यादा चीज़ें जो हैं ज़रूरी हैं किस कंट्री के अंदर क्रिप्टो को लेके कैसा बिहेवियर रहता है, ठीक है। तो नई जो प्राइम मिनिस्टर आई हैं उनका क्या रुख रहता है आने वाले टाइम के अंदर cryptocurrency को लेके, वो भी देखना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है shiba inu को लेके। Ethereum's Buterin share Balvi second update and express gratitude to Shiba Inu for donations. Vitalik Buterin की जहाँ तक बात आती है, आपको पता है विटालिक बुटेरिन यहाँ पे shiba inu ने कंट्रीब्यूट किया था to fight against the corona virus pandemic. यहाँ पे जो विटालिक को सप्लाई भेजी गई थी shiba inu की, उन्होंने वहाँ पे डोनेट कर दी थी। और Vitalik Buterin, the co founder of Ethereum, has taken time to express gratitude to meme based cryptocurrency Shiba Inu for supporting the Balvi project in its fight against the deadly corona virus pandemic. यहाँ पे अगर आप देखेंगे second update from Balvi and इसको लेके विटालिक ने यहाँ पे thanks किया है shiba inu कम्युनिटी का, shiba inu coin का, और क्रिप्टो रिलीफ फंड के अंदर इंडिया में भी डोनेशन दिया गया था shiba inu का, ठीक है। उसके साथ साथ लगातार shiba inu की तरफ से जो डोनेशन मतलब जो भी डोनेशंस हुए उसको लेके विटालिक यहाँ पे thanks कर रहे हैं shiba inu कम्युनिटी का। तो बिल्कुल update from Balvi, moonshot anti covid effort funded by Shiba Inu coin, crypto relief, we have our first round of funding recipients. तो ये एक बहुत अच्छी बात है कि इस तरह के डोनेशंस भी किए जा रहे हैं और यहाँ पे इस तरह के ट्वीट्स भी आ रहे हैं क्रिप्टो रिलीफ फंड को लेके, और विटालिक का भी कहीं ना कहीं एक Support दिखता है shiba inu को लेके। टाइम टू टाइम वो shiba inu को लेके कभी ना कभी उनका ट्वीट आता ही है, चाहे वो एस, इस अपडेट के लिए आए या फिर किसी और चीज़ के लिए आए, क्योंकि shiba inu अभी इथीरियम चेन पे ही काम करता है। और ये जो अपडेट आई है ये कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव अपडेट है और Shiba has helped many people around the world. ये जो डोनेशंस दिए गए हैं इससे काफ़ी लोगों की हेल्प हुई है, ठीक है, काफ़ी अच्छी बात है। और Shiba Inu will change many life in the future. तो फ्यूचर में भी लाइफ चेंज करने वाला है, अभी लोगों की लाइफ चेंज कर भी रहा है जो डोनेशंस जा रहे हैं रिलीफ फंड के लिए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं बहुत अच्छी बात है shiba inu की तरफ से इतनी तरह की जो चीज़ें हैं ये भी हो रही हैं और विटालिक भी साथ में है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो two giant whales add 701 billion Shiba Inu now hold 14.2 Nine trillion Shiba tokens. तो दो सबसे बड़ी जायंट वेल्स ने यहाँ पे ऐड किए हैं 700 बिलियन shiba inu coins. बिल्कुल two top whale 701 billion Shiba Inu coins जिनकी वैल्यू है 8.6 मिलियन डॉलर्स की। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे the seventy five biggest shib whale purchase 6.6 million worth of Shiba Inu. यहाँ पे सारी अपडेट आपको मिल जाएंगी इसको लेके। अगर आप देखेंगे इस एड्रेस के अंदर यहाँ पे आपको जो बैलेंस देखने को मिलेगा वो मिलेगा 541 बिलियन टोकन्स का, और जिनकी टोटल वैल्यू की अगर हम बात कर लें 6.6 मिलियन डॉलर की वैल्यू है इन कॉइन्स की। और इस एड्रेस के अंदर 541 बिलियन shiba inu coin है। ये 75 नंबर की सबसे बड़ी shiba inu की वेल है, ठीक है। इसके अलावा the seventh biggest shib whale bought 1.97 million worth of Shiba. जो सेवन्थ नंबर की सबसे बड़ी वेल है इसने भी 160 बिलियन shiba inu खरीदे हैं। और इसके भी अगर हम देख लें यहाँ पे तो इसका अगर आप देखोगे एड्रेस के अंदर यहाँ पे बैलेंस जो हम देखेंगे 14 बिलियन shiba inu coins हैं और टोटल जो वैल्यू है यहाँ पे तो बिल्कुल 14 Trillion shiba inu अगर आप देखोगे यहाँ पे बिलियंस नहीं है, 14 Trillion shiba inu है। और इसकी जो वैल्यू है, इन सभी कॉइन्स की जो वैल्यू है 176 मिलियन डॉलर्स की है। तो वेल्स किस तरह से अपने बैग के अंदर, उनके एड्रेस के अंदर अगर आप देखोगे किस तरह से ट्रिलियंस में shiba inu की होल्डिंग्स पड़ी हैं, आप ये खुद अंदाज़ा लगा सकते हो। तो वेल्स भी कहीं ना कहीं तैयारी कर रही हैं क्योंकि shiba inu का बुल रन पूरा पूरा एक साल हो चुका है, अक्टूबर 2021 में आया था। तो अब अक्टूबर 2022 भी कुछ अच्छा हो सकता है। shiba inu के जो लेवल चल रहे हैं वहाँ से shiba inu उठ के थोड़े अच्छे लेवल पे जा सकता है, ठीक है। लेकिन उससे पहले फेस करना है सितंबर मंथ को, जो कि काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों से भरा हुआ है। तो किस तरह से मार्केट रिएक्ट करता है, ठीक है। पहले सितंबर मंथ बीत जाने दो, लेकिन अक्टूबर में काफ़ी अच्छा हो सकता है shiba inu के लिए। तो लास्ट 24 आवर में कितनी shiba inu की बर्निंग हुई है अगर आप देखेंगे 15 मिलियन टोकन्स जो हैं लास्ट 24 आवर में बर्निंग के लिए गए हैं shiba inu के। अभी रिसेंटली रॉबिन हुड ने कार्डानो को लिस्ट किया था, जिसका अपडेट हमने आपको दिया था, लेकिन फ्लोकी इनू भी कहीं ना कहीं बहुत कोशिश कर रहा है, बैक टू बैक कोशिश है फ्लोकी इनू की। बहुत सारी एक्सचेंजेस को लेके पिटीशन चल रही हैं, Binance को लेके, कॉइन बेस को लेके, ई टोरो को लेके, लेकिन रॉबिन हुड को लेके कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है फ्लोकी इनू। और फ्लोकी चाहता है कि जल्दी रॉबिन हुड के ऊपर लिस्टिंग हो, सिग्नेचर्स यहाँ पे हो रहे हैं पिटीशंस के ऊपर। अब रॉबिन हुड आपको पता है इतना इजीली लिस्ट करता नहीं है, बड़े बड़े कॉइन्स को भी, कार्डानो को भी अभी लिस्ट किया रॉबिन हुड ने, shiba inu को कितनी देर बाद लिस्ट किया, कितना टाइम वेट करवाया।
तो लिस्टिंग ज़रूर हो सकती है, लेकिन कब होगी ये बहुत ज़रूरी है, टाइम ज़रूर लग सकता है। लेकिन फ्लोकी इनू की कोशिशें बता रही हैं कि आने वाले टाइम में फ्लोकी इनू भी कभी ना कभी रॉबिनहुड पे लिस्ट हो सकता है। आपके क्या व्यूज़ हैं कि रॉबिनहुड के ऊपर फ्लोकी इनू की लिस्टिंग होगी या नहीं होगी, क्योंकि 4 लाख से ज़्यादा होल्डर्स फ्लोकी इनू के ऑलरेडी हैं मार्केट में। नेक्स्ट अपडेट की बात कर लें तो वो और भी इंटरेस्टिंग है। Asia banking giant DBS jumps into the sandbox metaverse. Already Sandbox, Decentraland, इनके अंदर मेटावर्स के अंदर काफ़ी बैंकिंग जायंट्स आ चुके हैं, काफ़ी कंपनीज आ चुकी हैं, काफ़ी लोग आ चुके हैं। लेकिन नेक्स्ट नंबर है एशिया का banking giant DBS and the Singapore based bank said it will buy land in the metaverse to create the DBS better world and build a virtual community. तो सिंगापुर बेस्ड DBS bank ने यहाँ पे बाय किया है DBS bank limited, the largest lender in South East Asia, said it has partner with the Sandbox. और यहाँ पे एक लैंड खरीदा है इस बैंक ने Sandbox के मेटावर्स में, अपनी वर्चुअल कम्युनिटी के लिए बिल्ड करना चाहते हैं virtual community to build new services for clients in the 3D virtual world that uses digital avatar. तो बाकी सब बैंक कर रहे हैं तो DBS भी कहाँ पीछे रहेगा। और DBS is the first company in Singapore to sign a partnership with the Sandbox. तो Sandbox कहीं ना कहीं काफ़ी पार्टनरशिप्स हो रही हैं Sandbox के साथ, तो थोड़ा Sandbox पे भी फोकस रखें, लॉन्ग टर्म के नज़रिए से देखें तो Sandbox एक अच्छा प्रोजेक्ट है मेटावर्स का, काफ़ी अच्छा पोटेंशियल रखता है, फ्यूचर में आपको अच्छे गेन्स दिखा सकता है, ठीक है। तो यही कुछ cryptocurrency news and updates थी। आई होप इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना, कमेंट भी करना नेक्स्ट वीडियो किस पे चाहते हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो वहाँ भी ज्वाइन हो सकते हो, वहाँ भी सब अपडेट आपको मिलते रहते हैं। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने से पहले सबसे पहले अपनी रिसर्च ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।